नमस्कार आप सुन रहे हैं रेडियो हिंदुस्तान और मैं हूँ आपके साथ आर्जी अन्जू रेडियो पोईट्री में आज मैं आपको एक ऐसी रचना सुनाने जा रहे हूँ जिसे मैंने सोशल मीडिया पे पढ़ा था मुझे बहुत पसंद आई तो आपके साथ साजा आवश्य करूँगी लेकिन उससे पहले कि शेर हो जाए नश्टर की तरह बात ना रख सामने मेरे अब जख्म किसी गयर का सहना नहीं मुझे ये शेर सुनित महता जी का लिखा हुआ है अब मैं आपको पोईटर सुनाओगी जिसका सिर्शक है इस्त्रियां अक्सर अहिल्या हो जाती है पुर्षो के फरेब और एहंकार से चोटे लिस्त्रियां पुर्षो की फरेब और एहंकार से चोटे लिस्त्रियां अक्सर अहिल्या हो जाती है पुरिशों की फरेब और एहकार से चोट इलिस्त्रिया अक्सर अहिल्या हो जाती है उसकी सारी सनवेदनाई पाशान हो जाती है मुर्जाय हुए जजबात बिखर जाते है मुर्जाय हुए जजबात बिखर जाते हैं रास्ते पर पत्थरों की शकल में फिर ना उसमें फूख पाते हैं प्राण प्रेम के पुश्व कभी और ना पिगला पाती है मनुहार, दुलार और प्यार जैसे ऐसासों की करमाहट और ना पिगला पाती है मनुहार, दुलार और प्यार जैसे ऐसासों की करमाहट वो विरक्त हो जाती है प्रेम की आकर्षन से सदा के लिए और अंतहीन प्रतिक्षा करती है अपने हृदे के देहरी पर तो इसी के साथ मैं लोगी अनुमती फिर से रेडियो पोईट्रे में एक नई रचना लेकर आपके सामने उपस्तित हो जाओंगी लेकिन तब तक के लिए पानी बचाईए सब को सिखाईए भेड लगाईए सब को सिखाईए नवस्कार क्या है क्या हुआगी तक का लेकिन पَّरेश हो जाराा है? झाल